हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद Qaiser और आप देख रहे हैं Study Channel. बात करेंगे दोस्तों UPTET 2021 परीक्षा की। आप लोगों के बहुत सारे सवाल आ रहे हैं अलग अलग वीडियोज़ के कमेंट सेक्शन में। बहुत सारे छात्र पूछ रहे हैं कि हमारे OMR में गलती हो गई है, किसी का कैटेगरी में गलती हुई है, किसी का साइन में, नंबर ऑफ क्वेश्चंस में या फिर OMR के गोले भरने में, तो Result आएगा या नहीं आएगा, ये सवाल बहुत सारे छात्रों का है। साथ ही साथ जिन्होंने ऑब्जेक्शन किया है, क्या सिर्फ उनका नंबर बढ़ेगा या सबका बढ़ेगा, यदि बढ़ता है, इन्हीं सब सवालों का जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएगा यदि आपने लास्ट तक इस वीडियो को देख लिया तो। तो बच्चों, पढ़ाई में डाउट आते हैं तो घबराओ मत, इसका सोल्यूशन है डाउटनट ऐप। बस आपको क्वेश्चन की फ़ोटो खींचना है, क्रॉप करना है और बस पाँच सेकेंड में आपको उसका सोल्यूशन मिल जाएगा, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो अब पूछो अनलिमिटेड सवाल कभी भी और कहीं भी, चाहे आपका सवाल छठी से लेकर बारहवीं तक के हों, IIT-JEE NEET का हो या CBSE board, UP board, Rajasthan या किसी अन्य State Board का हो। साथ ही साथ फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायोलॉजी और साइंस के सभी सवालों के जवाब यहाँ पर मिल जाएंगे। और यहाँ पर नौवीं से बारहवीं और IIT-JEE NEET की ऑनलाइन क्लासेस भी चल रही हैं और लगभग सभी स्टेट के जो टॉपर हैं यहीं से पढ़ाई कर रहे हैं। तो इंस्टॉल कर लीजिए Doubtnut app, link description box में दिया गया है। शुरू करते हैं दोस्तों ये वीडियो। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आपने ऑब्जेक्शन किया हो या ना किया हो, यदि कॉमन नंबर होते हैं या किसी एक क्वेश्चन का दो ऑप्शन सही होता है तो इसका लाभ सबको मिलेगा। बिल्कुल क्लियरली समझ लीजिए, आपने ऑब्जेक्शन किया हो या ना किया हो कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। यदि किसी का भी आपत्ति स्वीकार होती है तो उसका फ़ायदा सबको मिलता है। जिन्होंने आपत्ति की है, यदि उनकी आपत्ति स्वीकार हो जाती है तो उनका जो पाँच सौ रुपये का पेमेंट है प्रति क्वेश्चन वो आपको रिफंड हो जाएगा। रिफंड आपके सेम अकाउंट में हो जाएगा जिससे आपने पेमेंट किया था। कुछ छात्र पूछ रहे थे कि हमने तो अकाउंट नंबर दिया नहीं है तो पेमेंट किस में वापस आएगा, तो जहाँ से कटा है उसी में वापस वो आ जाएगा। यदि आपने कहीं साइबर कैफ़े वगैरह से जाकर ऑब्जेक्शन करवाया था, उनसे पेमेंट कराया था, तो यदि आपकी आपत्ति स्वीकार होती है तो आप जाकर वहाँ पूछ लीजिएगा, आपका जो पैसा है उन्हीं के खाते में वापस चला जाएगा। और आपने खुद अपने बैंक अकाउंट से पेमेंट किया होगा तो आपके ही पास वो रिफंड आएगा। चलिए बात करते हैं सबसे पहले सवाल की, जो बहुत सारे छात्र पूछ रहे हैं कि हमने OMR sheet में अपनी कैटेगरी नहीं भरी, जनरल, OBC, SC, ST जो भी कैटेगरी है नहीं भरी या गलत भर दी, हमारा Result आएगा या नहीं आएगा। दोस्तों एक चीज़ आप बिल्कुल क्लियरली समझ लीजिए, जो आपका OMR है वो ऑप्टिकल मार्क रीडर से स्कैन किया जाता है। वो सिर्फ और सिर्फ गोलों को, जो बबल है जिसको आपने रंगा है, सिर्फ उसी को रीड करता है। जो भी आपने पेन से लिखा है अपने OMR पर, उसे ऑप्टिकल मार्क रीडर रीड नहीं करता। तो आपने अपनी कैटेगरी लिखी हो या ना लिखी हो, या गलत लिखी हो, कोई भी प्रभाव आपके Result पर नहीं पड़ेगा, यानी कि आपका Result आएगा, आप निश्चिंत रहें। इसी के साथ साथ बहुत सारे छात्र पूछ रहे हैं कि हमने साइन नहीं किया है OMR पर या हमारे इन्विजिलेटर का साइन छूट गया है, तो इस कंडीशन में भी कोई टेंशन नहीं है, आपका Result आएगा। कुछ लोग पूछ रहे हैं कि हमने OMR को ब्लैक की जगह ब्लू से बबल किया है, OMR को ब्लैक से ही रंगने का निर्देश दिया गया था, चाहे वो नोटिफिकेशन हो या एडमिट कार्ड हो, लेकिन अगर आपने ब्लू पेन से भी अपने OMR को बबल किया है तो भी कोई समस्या नहीं आएगी। ब्लैक से इसलिए कहा जाता है कि ब्लैक से बबल करने पर जो बबल है वो बहुत ही अच्छी तरीके से हो जाता है, ऑप्टिकल मार्क रीडर उसे आसानी से स्कैन कर लेता है। लेकिन यदि आपने ब्लू से भी किया है, अच्छी तरीके से किया है, ऑप्टिकल मार्क रीडर उसे रीड कर रहा है, तो इससे प्रभाव नहीं पड़ेगा कि वो नीला है या काला है, तो इस कंडीशन में भी आपका Result आएगा। कुछ स्टूडेंट पूछ रहे हैं कि नंबर ऑफ क्वेश्चन हमने नहीं भरा जो लास्ट में भरना होता है, या हमने 150 वहाँ पर लिख दिया लेकिन लेकिन हमने 145, 46 या 48 यानी कुछ क्वेश्चन छूट गए। इस कंडीशन में क्या होगा, ऐसे में भी आपका Result प्रभावित नहीं होगा, Result आपका आ जाएगा। फिर है कि माता पिता का नाम कुछ गलती हो गई, सेंटर भरने में कुछ गलती हो गई या भरा ही नहीं, इस कंडीशन में भी आपका Result आ जाएगा। तो जो लिखने वाली चीज़ें हैं उसका प्रभाव Result पर नहीं पड़ेगा। तो फिर इन चीज़ों को भरवाया क्यों जाता है? कुछ स्टूडेंट ये भी सवाल पूछ सकते हैं कि जब कोई मतलब नहीं है, लिखे ना लिखें, गलत लिख दें, Result आ जा रहा है, तो आखिर ये लिखवाया क्यों जाता है? दोस्तों, ये लिखवाया जाता है इस कंडीशन में जब कोई विवाद हो जाए। जैसे कि पहले समय में आपने देखा होगा, आजकल भी बहुत जगह खबरें आती हैं कि OMR को छात्र खाली छोड़ देते हैं, अंदर जाकर सेंटर पर या फिर आयोग में या जो परीक्षा एजेंसी होती है वहाँ पर लोग अंदर से OMR को भरवाने की कोशिश करते हैं, सेटिंगबाजी करते हैं, पैसा वगैरह का लेन देन करते हैं। तो आपसे क्लासरूम में ही सारी चीज़ें भरा ली जाती हैं। जैसे नंबर ऑफ क्वेश्चन आपने 150 लिख दिया और आपने OMR खाली छोड़ दिया, तो आपके OMR के नीचे दो और कार्बन कॉपीज़ होती हैं, तो उसमें भी 150 छप गया होगा, जबकि आपने OMR तो खाली भेज दी। बाद में जांच में ये चीज़ें पकड़ी जा सकती हैं। उसी तरीके से कैटेगरी हुआ या नेम वगैरह हुए, फादर नेम मदर नेम, जो आप क्लासरूम में भरते हैं वो दो जगह और कार्बन कॉपी पर छपता है और बाद में जाकर वो चीज़ें भरती हैं तो मामला फंस सकता है। लेकिन नॉर्मली ये सारी चीज़ें नहीं देखी जाती हैं। जब कोई कंप्लेन करेगा या कोई बड़ा विवाद होगा, जांच वगैरह होगा, तभी इन चीज़ों को देखा जाता है। तो बिल्कुल भी परेशान ना हो, आपने फॉर्म भरते समय जो अपनी कैटेगरी भरी होगी या जो भी चीज़ें आपने अपने फॉर्म भरते समय ऑनलाइन आवेदन में भरा होगा वही आधार माना जाएगा और उसी के हिसाब से आपका Result आएगा। जैसे कि आपने ओबीसी भरा होगा तो आपको बयासी नंबर चाहिए, जनरल भरा होगा तो नब्बे नंबर चाहिए। पास होने के लिए नब्बे नंबर चाहिए होता है यूपी टेट में सामान्य वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए। और जो रिजर्व कैंडिडेट हैं यानी कि ओबीसी, एससी, एसटी और डिफरेंशियली एबल्ड पर्सन, इन्हें बयासी नंबर चाहिए होता है। ईडब्ल्यूएस को भी नब्बे नंबर चाहिए। महिलाएं जिस कैटेगरी की होंगी उस कैटेगरी का नंबर चाहिए। महिला होने का आपको कोई स्पेशल लाभ यूपी टेट में नहीं मिलता है। तो ये सारी चीज़ें हुई ऐसी गलतियां जिसकी वजह से आपका Result आ जाएगा। लेकिन अब बात करते हैं ऐसी गलतियां जिसकी वजह से आपका Result रुक जाएगा। सबसे पहला और मोस्ट इम्पॉर्टेंट, रजिस्ट्रेशन नंबर और रोल नंबर। ऊपर जो आप भरते हैं पेन से, जो गिनती लिखते हैं उसमें गलती है तो समस्या नहीं है। नीचे जो गोले आप बना रहे हैं, मेन गोलों का ही खेल है। तो यदि आपका रजिस्ट्रेशन नंबर और रोल नंबर दोनों में गलती है, गलती गोलों में हो गई है, आपका Result हंड्रेड परसेंट नहीं आएगा। लेकिन दोनों में से कोई एक सही है, क्योंकि आपका रजिस्ट्रेशन नंबर भी एक यूनिक नंबर होता है, बिल्कुल आपका ही वो नंबर है, एक ही नंबर एक छात्र का होता है। तो रजिस्ट्रेशन नंबर या रोल नंबर दोनों में से कोई भी एक डेटा आपने बिल्कुल सही सही भरा है तो आपका Result आ जाएगा। इसके चांसेस बहुत ही ज़्यादा रहते हैं। दोनों सही तब तो आएगा ही आएगा, लेकिन दोनों गलत है तो बिल्कुल भी नहीं आपका Result आएगा, क्योंकि आपकी पहचान पीएनपी आपके रजिस्ट्रेशन नंबर और रोल नंबर से करेगी। आपके फादर नेम, मदर नेम और, और जो दूसरे डिटेल्स हैं उससे आपकी पहचान नहीं होती है। तो रजिस्ट्रेशन नंबर या रोल नंबर दोनों में से कोई एक सही है तो आप निश्चिंत रहें। साथ ही साथ बहुत सारे छात्र पूछ रहे थे कि हमने बुकलेट कोड में गलती कर दी, या तो गलत भर दिया या तो भरा ही नहीं। इस कंडीशन में भी आपका Result नहीं आएगा, क्योंकि किस हिसाब से आपका Result बनेगा, क्योंकि चार सेट होते हैं एबीसीडी, सबके क्वेश्चन के सीक्वेंस अलग-अलग होते हैं। तो बुकलेट कोड यदि आपने खाली छोड़ दिया तो Result आपका नहीं आएगा, और गलत भर दिया तो इस कंडीशन में Result आपका आ सकता है, लेकिन दोस्तों जो आपका Result है वो बहुत ही ख़राब बनेगा और पास होने का जो चांस है वो जीरो परसेंट ही आप समझिए, क्योंकि आपने आंसर कुछ और सोच के लगाया है। मान लीजिए आपको बुकलेट ए मिला हो और आपने गलती से बी भर दिया, तो आपका जो Result है, जो कॉपी की चेकिंग हो, वो बी के आधार पर होगी और सब के सब क्वेश्चन लगभग गलत ही हो जाएंगे। कुछ तुक्का में लग बाई चांस कुछ क्वेश्चन सही हो सकते हैं। तो इस कंडीशन में भी आप मानकर चलें कि आपका काम खराब हो गया है। भाषा की बात करते हैं, लैंग्वेज टू, क्योंकि यूपी टेट में चार सब्जेक्ट तो पहले से ही क्लियर हैं, सीडीपी, मैथ, इन्वायरमेंट और हिंदी। एक ही ऑप्शन होता है, संस्कृत, उर्दू या इंग्लिश में से एक का चयन करना होता है और उसी को हल करना होता है। तो यदि आपने लैंग्वेज वाला ऑप्शन नहीं भरा है, इस कंडीशन में आपका Result प्रभावित होगा, या तो आपका Result ही नहीं आएगा, और यदि पीएनपी Result दे भी दे तो जो तीस क्वेश्चन है लैंग्वेज वाले वो आपकी चेकिंग नहीं होगी, यानी कि एक सौ बीस में ही यदि आप नब्बे पा जाते हैं या बयासी तब तो आप पास हो जाएंगे, नहीं तो फेल ही हो जाएंगे। इसी प्रकार से पेपर टू की बात करें तो पेपर टू में मैथ एंड साइंस या सोशल साइंस चुनना होता है। यहाँ पर तो यदि आपने चुनाव गलत कर दिया या छोड़ दिया तब तो आप मानकर चलें कि फेल ही होंगे, या तो डायरेक्ट Result ही आपका फेल हो जाएगा, पार्ट फोर एरर लिख के आ जाता है, या फिर यदि पीएनपी ने Result भी दिया तो यहाँ पर 60 क्वेश्चन आपका हेर फेर होगा। पेपर वन में तो आपने लैंग्वेज में गलती की थी, 30 ही क्वेश्चन की बात थी, 30 का चेकिंग ना भी हो तो 120 में आप 90 ला भी सकते हैं, लेकिन यहाँ पर 150 में 60 क्वेश्चन का हेर फेर हो जाएगा, बचेगा 90। 90 में 90 लाना तो पॉसिबल नहीं है, एक आध क्वेश्चन तो गलती हो ही जाता है। रिजर्व कैंडिडेट कोई हो तो हो सकता है 90 में 82 वो सही कर दे, इसके भी चांसेस काफ़ी कम ही हैं। लेकिन यदि आपने पेपर टू में जो पार्ट फोर है सोशल साइंस या मैथ एंड साइंस, यहाँ पर आपने बबल नहीं किया या गलत कर दिया तो मानकर चलें कि आपका पास होना बहुत ही मुश्किल है। तो चीज़ें आप बिल्कुल क्लियरली समझ गए होंगे। अब बात करते हैं तो आपने आंसर दिया है उसमें आपने दो गोले कर दिए, तीन गोले कर दिए, इस कंडीशन में क्या Result प्रभावित होगा? तो बिल्कुल भी Result प्रभावित नहीं होगा। आप किसी क्वेश्चन का आंसर दें ना दें या दो दे दें तीन दे दें, आपका Result जरूर आएगा। हालांकि ये ज़रूर है कि क्वेश्चन का यदि आपने दो ऑप्शन दिया है तो वो चेक नहीं होगा, एक से अधिक आंसर देने पर ऑप्टिकल मार्क रीडर उस क्वेश्चन को चेक नहीं करेगा। आपको इसका कोई नुकसान भी नहीं होगा क्योंकि नेगेटिव मार्किंग होती नहीं है यूपी टेट में, तो आपको उस क्वेश्चन का नंबर नहीं मिलेगा, लेकिन आपका Result इसकी वजह से नहीं रोका जाएगा। ठीक है दोस्तों, I think अब आपके सभी सवालों के जवाब यूपी टेट से रिलेटेड मिल गए होंगे। आपत्तियां भी छात्रों ने कर दी हैं। तेईस फरवरी को Revised Answer Key आएगी, पच्चीस फरवरी को आपका फाइनल Result आएगा। आगे की अपडेट पाने के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहें। ये वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर कर दें। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए दोस्तों, ताकि आपको इसी तरह की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.